पानी के जहाज़ के लिए सबसे सुरक्षित जगह है बंदरगाह। लेकिन क्या पानी का जहाज़ बंदरगाह पे खड़ा होने के लिए आया है? नहीं। वो समुद्री तूफानों से लड़ने के लिए उसका जन्म हुआ है सर। तूफानी लहरों से लड़ने के लिए उसका जन्म हुआ है। अरे बस के लिए सबसे सुरक्षित जगह क्या है? बस स्टैंड, जहाँ वो कभी उसका एक्सीडेंट नहीं हो सकता। लेकिन क्या बस बस स्टैंड पर खड़े होने के लिए बनी है? नहीं। हवाई जहाज़ के लिए सबसे सुरक्षित जगह है एयरपोर्ट। लेकिन क्या हवाई जहाज़ एयरपोर्ट पर खड़े होने के लिए बना है? नहीं, आसमान में उड़ने के लिए बना है सर, आसमान में उड़ने के लिए बना है। उसी प्रकार एक इंसान के लिए, एक इंसान के लिए सुरक्षित जगह क्या है? उसका घर हो सकता है, उसके लिए एक जॉब हो सकती है, उसके लिए एक दुकान हो सकती है। लेकिन क्या इंसान का जन्म इसी चीज़ के लिए हुआ है? हाँ, कुछ लोग कहेंगे इसी, इन्हीं चीज़ों के लिए इंसान का जन्म हुआ है सर। इंसानों का जन्म खुद के योद्धा को पहचानने के लिए हुआ है, और जो खुद के योद्धाओं को पहचान जाए, खुद के वीर को, खुद के सूरवीर को, खुद के रणबांकुरे को जो पहचान जाए, खुद के लीडर को, खुद की लीडरशिप को जो पहचान जाए, उसका मकसद होना चाहिए कि वो दूसरों को भी जगा सके कि आप क्या कर सकते हैं, आप कहाँ तक जा सकते हैं। आपका जन्म ना कि खुद को जानने के लिए हुआ है, बल्कि दूसरों की शक्तियों को निखारने के लिए भी हुआ है। Wish you all the best. आगे बढ़े और निकले ऐसी जगह से जहाँ पर आपका जीवन सुरक्षित है। Wish you all the best.